ओम, सभी मित्रों को सादर नमस्ते। आज आपके समक्ष बात करेंगे सांख्य दर्शन को लेकर के। आपने सुना होगा कि सांख्य दर्शन को नास्तिक दर्शन में भी कुछ लोग गिनते हैं। वो कहते हैं कि सांख्य दर्शन अनीश्वरवादी है, वो ईश्वर को नहीं मानता है। और वैसे तो मुख्य रूप से छह शास्त्रों में इसका समन्वय है, लेकिन कुछ लोग नास्तिकता की बात करते हैं इसको लेकर के। और वो कहाँ से करते हैं, कुछ एक छोटी सी बात उठा करके कहीं से भी ले आते हैं और वो कहते हैं नास्तिक दर्शन है। तो उसको लेकर के काफ़ी विचारधाराएं प्रचलित हैं समाज में। तो मुख्य रूप से तो अपने जो अद्वैत वाले लोग हैं वही उसमें प्रक्षेप मानते हैं, कहीं उसको नास्तिक भी बोल देते हैं, क्योंकि सांख्य दर्शन में अद्वैतवाद का बहुत ज़बरदस्त खंडन किया है, बहुत ज़ोर से खंडन किया है, तो इसीलिए उसका खंडन वो लोग करते हैं। तो कहाँ से करते हैं और क्यों करते हैं, और जो और दूसरी परंपरावादी लोग हैं वो भी सांख्य दर्शन को नास्तिक कहते हैं, तो कहाँ से कहते हैं, तो वो एक सूत्र उठा करके लाते हैं। वो होता क्या है, वो ऐसे करते हैं, जैसे कि मान लीजिए कोई, मैं यहाँ पर बोर्ड पे कुछ लिख रहा हूँ और बच्चे यहाँ पर मेरे सामने बैठे हैं और वो पूछ रहे हैं कि आप अपने विषय में कुछ बताइए, तो मैं उनको लिख कर के बता रहा था। जैसे कोई भी बात है, अब मैं उनको लिख कर के बता रहा हूँ कि मैं मैं चोर हूँ, मैं चोर हूँ, इतना लिखा और इत, इतने को देखने के बाद लिख ही रहा था कि लोग सुन करके भाग गए बच्चे, अरे मैं चोर हूँ, ये तो अपने बारे में बता रहे हैं मैं चोर हूँ। लेकिन इसके बाद में मैं लिखने वाला था कि मैं चोर हूँ ऐसा कुछ लोग मानते हैं। आगे तो लिखना था मुझे कि ऐसा कुछ लोग मानते हैं मैं चोर हूँ, तो वहाँ पर विद्यालय में ऐसा माना जाता है। तो ये एक उदाहरण की दृष्टि से था कि आधा वाक्य लिखा और वहाँ से इतना उठा करके ले गए। जैसे कि कानपुर में से कान उठा लिया और पुर छोड़ दिया, वो करे देखो यहाँ पर कान लिखा हुआ है। एक व्यक्ति दुकान पर गया कुछ लेने के लिए, तो उसने किसी चीज़ का भाव किया, भाई ये हल्दी क्या भाव थी है? तो वो जो दुकानदार था वो थोड़ा हकलाता था, उसकी आवाज़ ऐसी थी, तो उसने क्या बोला, उसने कहा पाँच रुपये इतना बोला और वो पच्चीस पैसे बोलने वाला था, इससे पहले वो भाग गया। तो वो बोला था पाँच रुपये और पच्चीस थोड़ा देर में बोला तब तक वो पाँच रुपये, और जाके बोल दिया पाँच रुपये में आ रहा है। तो दोबारा लेने के लिए गया घर से पैसे लेके, वो फिर उसने कहा कि पाँच रुपये पच्चीस पैसे हैं और दो पच्चीस पैसे। उन्होंने कहा तुम पहले तो पाँच रुपये बता रहे थे। उन्होंने कहा भाई पूरी बात तो सुनते जाते, तो पूरी बात ही नहीं सुनी और जा कर के तो पूरा प्रसंग क्या है आगे पीछे का उसको लेकर के बात करनी चाहिए। तो ये क्या करते हैं, ये एक सूत्र उठा करके लेकर के आते हैं सांख्य दर्शन का। वो कौन सा सूत्र है? वो सूत्र है सांख्य दर्शन में पहले ही अध्याय में है बानवेवा सूत्र। सूत्र को लेकर के जो मतलब उसका पहले का जो प्रकरण है और जो बाद का प्रकरण है वो पूरा जुड़ेगा तब उसको समझना पड़ता है। तो सूत्र है ईश्वरा सिद्धे, और ये सूत्र है पहले ही अध्याय में मिलेगा ये आपको। तो ईश्वर, इसमें इसका क्या मतलब होता है, ईश्वर की असिद्धि होने से, ईश्वर नहीं है इसका अर्थ ये निकालते हैं। तो ये टुकड़ा ऐसे ही है जैसे कानपुर में से कान उठा लिया, मैं चोर हूं में से ये इतना ले लिया और बाकी का पीछे क्या है ये हटा दिया, और वो दुकानदार वाली बात। तो आप बिल्कुल ऐसे समझिए ईश्वरा सिद्धे, ईश्वर, इसको अलग अलग लिखेंगे तो ईश्वर धन असिद्ध, ईश्वर की असिद्धि होने से, तो ईश्वर नहीं है, देखो सांख्य दर्शन में ऐसा लिखा है, उसी में से प्रमाण देते हैं। तो ऐसा नहीं है, ये प्रसंग क्या है इसके पहले और बाद में हमें देखना चाहिए। तो इसमें एक और सूत्र आता है, ये ये सारी बात आई क्यों, ये सारी बात क्यों आई, क्योंकि वहां पर प्रमाणों को लेकर के बात हो रही है। तो एक प्रमाण का एक सूत्र बताया उन्होंने महर्षि कपिल ने, तत्प्रत्यक्षम यत् संबंध सिद्धम तदाकारोल्लेखी विज्ञानम तत्प्रत्यक्षम। तो प्रत्यक्ष क्या है उसकी परिभाषा बता रहे हैं प्रत्यक्ष प्रमाण की। तो वो कह रहे हैं जो संबंध से सिद्ध है और जिससे जो संबंध हो रहा है जिस वस्तु से, तो उस वस्तु के स्वरूप का भान कराने वाला जो ज्ञान है वो प्रमाण जो जिसकी बात हो रही है वो प्रत्यक्ष है। तो इंद्रिय के जैसे न्याय दर्शन में कहा है कि इंद्रियार्थ सन्निकर्षोत्पन्नम ज्ञानम, तो वहां पर मोटी मोटी परिभाषा वहां पर दी है कि प्रत्यक्ष किसे कहते हैं कि इंद्रिय और अर्थ का जो सन्निकर्ष होता है उससे जो ज्ञान उत्पन्न होता है उसको प्रत्यक्ष कहते हैं। तो वहां तो फिर और जो अंदर का जो प्रत्यक्ष है ना, दो प्रकार का प्रत्यक्ष होता है, एक बाह्य प्रत्यक्ष होता है, एक अबाह्य प्रत्यक्ष होता है। तो ईश्वर का जो प्रत्यक्ष है वो इंद्रिय से तो होगा नहीं, तो इंद्रियार्थ सन्निकर्षोत्पन्नम ज्ञानम, तो ये वहां पर पूरा घटेगा नहीं।
तो इसीलिए उन्होंने फिर एक उस ये सारा अंदर का अंदर वाली बात की, यत संबंध सिद्धम, इसमें सारे प्रमाण आ जाएंगे, संबंध से सिद्ध। तो योगियों को जो ईश्वर का प्रत्यक्ष होता है, तो संबंध तो वहां भी सिद्ध हो रहा है, लेकिन अबाह्य प्रत्यक्ष है, तो इंद्रिय और अर्थ का वहां पर सन्निकर्ष नहीं हो रहा है। तो उन्होंने उसके लिए एक सूत्र दिया, और वो सूत्र कौन सा था, पहले ये हमने समझ लिया कि जिस यत संबंध, जो संबंध से सिद्ध है, जो वस्तु जिससे संबंध हो रहा है उसके स्वरूप का ज्ञान कराने वाला जो प्रमाण है वो प्रत्यक्ष प्रमाण है। तो योगी की बात कही गई, उन्होंने एक सूत्र और लिखा, योगी नाम बाह्य प्रत्यक्षत्वात् न दोषः। योगी नाम अबाह्य प्रत्यक्षत्वात् न दोषः। योगियों को जो प्रत्यक्ष होता है ईश्वर का, तो वो आंखों से तो होता नहीं है, बाह्य नहीं है, इंद्रिय और अर्थ के सन्निकर्ष से नहीं हो रहा है, वो अंदर से हो रहा है। तो इसीलिए उसमें कोई दोष नहीं है जो हमने जो बताया है, क्योंकि उन्होंने स्वयं ऐसा सूत्रकार ने दिया कि ये प्रत्यक्ष है। यदि कोई ऐसा कहे कि इससे तो ईश्वर की असिद्धि हो जाएगी, यदि ऐसा नहीं मानेंगे, योगियों का जो ईश्वर का प्रत्यक्ष है उसको ऐसा नहीं मानेंगे कि वो अबाह्य है, वो अंदर से ऐसा होता है, तो ईश्वर की असिद्धि होने लगेगी, जो कि नहीं होनी चाहिए। क्योंकि अंदर ईश्वर का ज्ञान तो अंदर से होना है, इंद्रियों से तो हो नहीं रहा है, और इंद्रियों से होगा नहीं। यदि हम ये परिभाषा बना दें कि केवल इंद्रिय और अर्थ से ही जो जाना जाता है वही प्रत्यक्ष प्रमाण होता है, तो फिर तो ईश्वर तो प्रत्यक्ष होगा ही नहीं कभी, क्योंकि ईश्वर तो अबाह्य प्रत्यक्ष है, अंदर से होना है ना उसका साक्षात्कार। तो तो फिर वो परिभाषा बहुत थोड़ी रह जाएगी, उसके कारण ईश्वर की असिद्धि होने लगेगी। तो ईश्वर की असिद्धि ना हो उसके लिए ये अंदर तक की, मतलब ये बहुत गहराई तक का सूत्र उन्होंने दिया कि जो संबंध से सिद्ध है, तो संबंध से सिद्ध तो वहां पर भी है। तो योगियों का अबाह्य प्रत्यक्ष है, अंदर से होता है, तो उस उस परिभाषा में ईश्वर वहां पर भी समावेश हो सकता है ईश्वर का। इसीलिए वो कह रहे हैं कि यदि ऐसा नहीं मानेंगे कि योगी नाम अबाह्य प्रत्यक्षत्वात् न न दोष, तो ये ये दोनों सूत्र इसी को समझाने के लिए कि यदि ऐसा होगा, यदि हम अंदर का प्रत्यक्ष नहीं मानते तो ईश्वर की असिद्धि होने लग जाएगी। तो ईश्वर की असिद्धि ना हो उसके लिए वो इतनी सारी बात कर रहे हैं। और बाकी आप देखेंगे सांख्य दर्शन में तो तीस जगह श्रुति का उपयोग किया गया है, सूत्रों में श्रुति को स्वीकार किया गया है।
तो और श्रुति परमात्मा को मानती है। श्रुति किसे कहते हैं? वेद को कहते हैं। कुछ उपनिषद को भी मानने लगते हैं। तो मुख्य रूप से श्रुति का वेद के लिए कथन किया जाता है। तो वेद में तो ईशावास्यम इदम सर्वम यत् किंच जगत्याम जगत्तेन त्यक्तेन भुंजीथा मा गृध कस्य स्विद्धनम, वेद का ही सिद्धांत है, वहाँ पर ईश्वर की बात है। यजुर्वेद चालीस एक में ये बताया है। वेदाहमेतम पुरुषम महांतम आदित्य वर्णम तमसा परस्तात् तमेव विदित्वाति मृत्युमेति नान्या पंथा विद्यते अनाय। वेद में ही कहा यो भूतम च भव्यम च सर्वम यश्चाधितिष्ठति स्वर्यस्य च केवलम तस्मै ज्येष्ठाय ब्रह्मणे नमः। तो जो श्रुति की जो बात कर रहे हैं, श्रुति में तो ईश्वर को मानते हैं, तो श्रुति को सांख्य दर्शन प्रमाण मान करके चल रहा है और सांख्य के सूत्रों में श्रुति को तीस स्थान पर उसका प्रयोग किया गया है, वहां पर स्वीकार किया है। तो और भी और भी ऐसे प्रमाण हैं जहां पर सांख्य में ईश्वर को माना गया है। सही सर्वविद सर्वकर्ता, परमात्मा को लेकर के ये वहां पर कहा गया है, वो सब कुछ जानने वाला है, वही सब कुछ करने वाला है। प्रकृति पुरुष हो अन्यत सर्वम अनित्यम, प्रकृति और पुरुष के अतिरिक्त जो भी है वो सब कुछ अनित्य है। प्रकृति और पुरुष, पुरुष यानी कि परमात्मा के लिए प्रयोग होता है, आत्मा के लिए भी होता है, लेकिन यहाँ परमात्मा के लिए भी है। तो चेतनता तो स्वीकार वहां पर भी कर ही रहे हैं, तो ऐसा नहीं कह सकते कि महर्षि कपिल निरीश्वरवादी थे। एक और सूत्र है, समाधि सुषुप्ति मोक्षेषु ब्रह्मरूपता। समाधि में, सुषुप्ति में और मोक्ष में हम ब्रह्म रूप हो जाते हैं, तो वहां पर भी ब्रह्म की बात वहां पर कर रहे हैं। तो ऐसे तो कई सारे संदर्भ आपको मिलेंगे सांख्य में जहां पर ईश्वर को स्वीकार किया गया है, लेकिन हमको तो बस उतना ही एक टुकड़ा उठा करके और दुष्प्रचार करना है उसके विरोध में। एक और है इसी में सूत्र, विद्या तो अन्यत्वे ब्रह्मवाद प्रसंग। यदि ऐसा कथन कर दिया जाए कि विद्या से भिन्न जो भी है वो अविद्या है, तो फिर विद्या से भिन्न तो परमात्मा भी है। तो यदि ऐसा माने तो ब्रह्म की बाधा का प्रसंग पैदा हो जाएगा। इसीलिए ये कथन नहीं हो सकता कि विद्या से भिन्न जो भी है वो सब अविद्या है। तो यहाँ पर भी ब्रह्म की सत्ता को स्वीकार किया गया है।